मेरी फिल्म प्लीज देख लेना, प्लीज मत बॉयकॉट करो, मैं भी INDIA से प्यार करता हूं, प्लीज मेरी फिल्म देख लेना। दो शब्दों में अगर बोला जाए तो भैया फट गई। तो आइए आज देखते हैं कि कितनी फटी है, थोड़ी सी दो चम्मच या पूरी फटके फ्लावर हो चुकी है। देखते रहिए aaj ki taza khabar. तो जी amir khan ने देखा कि कई दिनों से लगातार lal singh chaddha को लाल झंडा यानी रेड फ्लैग दिखाया जा रहा था। boycott lal singh chaddha के बैनर्स, पोस्टर्स आपको किसी भी social media पर वायरल होते हुए दिख जाएंगे। लोग वीडियो बना बनाकर अपील कर रहे हैं कि lal singh chaddha देखने मत जाना।
आप जा रहे हो ना फिल्म देखने तो मत जाओ, nobody has forced you.
ओह, हमारे विचार कितने मिलते हैं। हाँ, लोग अपने अपने रीजंस दे रहे हैं कि उन्हें क्यों इस फिल्म का बॉयकॉट करना है। किसी के रीजंस धार्मिक हैं।
एक कपिल शर्मा, तुम जितना करना है सलमान खान, शाहरुख खान, amir khan को बढ़ा दो, लेकिन आज मैं कसम खाता हूं कि इस कुत्तों की मूवी मैं नहीं देखने वाला हूं। नेहरू चाचा बना हुआ था, गांधी बना हुआ था, जब यहां से पंडितों को भगाया जा रहा था तब तुमने हस्तक्षेप नहीं किया। आज मैं तुलना करता हूं, आज भारत अलग बन चुका है। हिंदू बटे हुए थे, हिंदू को हिंदू नहीं मानते थे। तुम जाट, तुम ब्राह्मण, तुम वैश्य, तुम शूद्र, तुम चमार, तुम भंगी, तुम ये। आज जब सारे मिलके हिंदू हो गए हैं तो सालों को पच नहीं रहा।
आओ मिलकर इनकी आने वाली मूवी lal singh chaddha को बॉयकॉट करें। बॉयकॉट इसलिए कि देवी देवताओं और भारत देश का अपमान करने वाली जो ये मानसिकता है उस पर लगाम लगे। और
तो कोई कह रहा है कि अमीर आमिर को पैसा देने से अच्छा है पुण्य ही कर लें, दान दे दें। पब्लिक ओपिनियन लेने जाएं तो सब के सब एक स्वर में बॉयकॉट के नारे लगा रहे हैं।
lal singh chaddha amir khan की मूवी आने वाली है, क्यों, क्या कारण है?
पर दो मेरी इच्छा है।
रीजन पूछने की जरूरत नहीं है, बाइकआउट होना चाहिए बस है।
रीजन?
कोई रीजन नहीं, आप रीजन पूछने लायक ही नहीं हो।
तो किसी के रीजन हैं भारत के अपमान के। आमिर ने कहा कि वो, अ, भारत में सेफ नहीं है, और ऐसा कहने के थोड़े ही दिन बाद amir khan पहुंच गए टर्की। वहां के प्रेसिडेंट से भी मिले, उस प्रेसिडेंट से जो भारत में कश्मीर में डॉलर 2000 देकर सैनिकों को भेज रहे हैं कश्मीर की लड़ाई लड़ने के लिए। प्रायोरिटीज हैं भैया अपनी अपनी। या फिर amir khan का बॉयकॉट इसलिए भी हो रहा है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन को सपोर्ट किया मेधा पाटकर के साथ मिलकर, जिससे नर्मदा पर बन रहा जो डैम वो दसियों वर्षों के लिए अधर में लटक गया। और अब जब बना है तो भुज के किसान जिन्होंने जल ढंग से देखा तक नहीं था, उनके क्षेत्र में जब नहर के थ्रू पानी आया नर्मदा का, तो कुछ इस प्रकार से हर्ष मनाया उन्होंने। और ये बॉयकॉट कुछ आज से नहीं चल रहा, ये 2 महीने हो चुके हैं लगातार boycott bollywood, boycott lal singh chaddha को ट्रेंड करते हुए। अब इस सब को देख के आमिर ने आज बोला, लोगों को उनके हृदय में लगता है कि मैं प्राउड भारतीय नहीं हूं, पर ये सही नहीं है, मैं हूं, इसलिए प्लीज मेरी फिल्म देख लेना। अब इस सब पर तैमूर की मम्मी का भी कुछ कहना है। वो मैडम कह रही हैं कि आज के समय में सबका अपना ओपिनियन है, सबके पास पावर आ गई है। इनको पावर सबके पास आती हुई अच्छी सी नहीं लग रही है वैसे।
वो कैंसिल करने लगे हैं अब लोगों को, पर यदि फिल्म अच्छी हो तो सबके पार चली जाएगी और चल जाएगी। यानी, अ, बेसिकली इन्होंने अपनी पुरानी स्टेटमेंट ही दोहराई है कि मत देखो, क्योंकि इसके अलावा अब ये कुछ बोल भी नहीं सकती हैं क्योंकि मत देखो।
तो मत जाओ, तो मत जाओ।
तो जी रवीश के शब्दों में कहा जाए तो डर का माहौल है, और ये डर का माहौल shamshera के पानी भी ना मांगने या पिछली सैंतीस फिल्मों में से मात्र कश्मीर फाइल्स और भूल भुलैया के हिट होने ने पैदा किया है, जिसमें कश्मीर फाइल्स यानी विवेक अग्निहोत्री अपने आप को bollywood का नहीं कहते और कार्तिक आर्यन भैया वो सुपरस्टार है नहीं। संजय दत्त के हिंदुओं के नाम इस पत्र में एच ए टी ई शब्द की बाढ़ सी आई हुई थी, जिससे साफ पता चल भी रहा था कि फिल्म के फ्लॉप होने का एक ही कारण है, जागरूकता, जिसकी स्पेलिंग ये एच ए टी ई लिखते हैं। bollywood का यदि इतिहास देखें तो वो बहुत घिनौना है और उसका प्रोपेगेंडा अब लोग समझने लगे हैं। उदाहरण के लिए आप ये सीन देखिए,
एक फोटो भेजना बिना कपड़ों वाली।
फिल्म देवड़ी अनुराग कश्यप द्वारा निर्देशित माही गिल पर फिल्माया गया यह सीन। बैकग्राउंड ये है कि अभय देओल और Mahi Gill long distance relationship में हैं और अभय देओल ने लड़की से उसके प्राइवेट फोटो मांगे हैं। लड़की फोटो खींचती है पर कपड़े उतारते समय दीवार पर भगवान कृष्ण की ये फोटो समझबूझकर लगाई जाती है, मानो भगवान कृष्ण उसे देख रहे हों। स्वयं सोचिए क्यों लगाई गई होगी, क्या प्रोपेगेंडा रहा होगा। दो हज़ार नौ की ये film, a, Luck, Sanjay Dutt Imran Khan main lead में थे, रवि किशन गुंडा है और वो लड़की के साथ जबरदस्ती कर रहा है और ऐसा करते समय बैकग्राउंड में म्यूजिक लगाया जाता है शिव तांडव स्तोत्रम का।
Good night Raghav.
वाह। वहीं दूसरी ओर आतिश एक फिल्म बनी थी संजय दत्त की, जिसमें एक गाना पब में शूट हुआ जिसके लिरिक्स थे या मुस्तफा या मुस्तफा। इसके बाद वॉयलेंट प्रोटेस्ट हुए और या मुस्तफा या मुस्तफा को या दिलरुबा कर दिया। लीड सिंगर अलका याग्निक थी और अलका याग्निक उस समय अवेलेबल नहीं थी, तो किसी और से रैंडमली इस पार्ट को गवाया गया और उसे बदल दिया गया, परंतु राधा सेक्सी आराम से बना दिया जाता है। दुर्गा को सिगरेट पिलाना भाई क्रिएटिविटी है। bollywood ने गाना दिया पग घुंघरू बांध मीरा नाची थी, और फिर दूसरी फिल्म में उसी गाने की पैरोडी करके बना दिया पग घुंघरू बांध छक्का नाचा था। bollywood सिखाता है कि एक छोटी जाति का आदमी जब एक ऊंची जाति की लड़की से प्यार करता है तो वो उससे वर्षों का बदला लेना चाहता है।
जब एक छोटी जात का आदमी एक ऊंची जात की औरत को डेट करता है ना, तो वो बदला ले रहा होता है सदियों के अत्याचारों का।
और सेम ही shamshera में किया गया। फिर भाई पीके में शिवजी का अपमान हो या किसी अन्य फिल्म में हनुमान का, ये आम सी बात हो गई थी bollywood के लिए। bollywood के अनुसार करवा चौथ करना गलत है, रिग्रेसिव है और ये भारत को सऊदी अरेबिया बना सकता है।
करवा चौथ का व्रत नहीं कर रहे आप? Um, isn't it appalling that modern educated women do Karva Chauth?
Millions of Indian women fast for their husbands' long lives every Karwa Chauth. My dear friend, who just won an award, has immortalized this in his movies. But I don't think our 3,033 gods are really listening, because on the mortality charts, there are 147 countries above us where their men outlive our good old Indian dudes.
Holi Diwali पर इनके अलग लेवल के प्रोपेगेंडा होते हैं और ईद पर बढ़ता है प्यार। तो भाई जब से जागरूकता आई है तब से इनकी हर फिल्म का यही हश्र हो रहा है जिसे ये लिख रहे हैं HATE। हमने कुछ प्रोजेक्ट्स की लिस्ट बनाई है और bollywood से अपील करते हैं कि इनमें से किसी एक प्रोजेक्ट्स को भी बना सकें तो बना दें। जैसे आज ही एक मुस्लिम लड़की है जिसने हर हर शंभू गाना गाया है और उसके ऊपर फतवे निकाल दिए गए। क्यों? क्योंकि उसने ये गाना गाया है। क्या bollywood उस लड़की की कहानी पर फिल्म बना सकता है? ट्रिपल तलाक पर, शाहबानो पर, हलाला पर एक फिल्म बन जाए तो कैसी रहे? इनकी स्टेटमेंट के बाद जिस प्रकार से देश में कई लोगों के साथ अरबी खेल खेला गया, क्या उस अरबी खेल पर bollywood फिल्म बना सकता है? फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को सपोर्ट करते हुए आखिर सबसे अधिक आर्टिस्टिक फ्रीडम या फ्रीडम ऑफ स्पीच तो आप ही को चाहिए होती है, नहीं? तो भाई इन तीनों प्रोजेक्ट्स में से कोई एक फिल्म भी बना दें तो हम bollywood को सपोर्ट कर देंगे। आप बताइए वीडियो आपको कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो शेयर कीजिए, Patreon और यूपीआई के थ्रू, अ, सपोर्ट कर सकते हैं। आप देख रहे थे aaj ki taza khabar। जय हिंद, जय भारत।